परदेश में 60 लाख से ज्यादा बच्चे लगभग 10 पालियों में परिक्षा देंगे अभी तक जो हमलों के पास कन्फर्म सुचना है उसके हिसाब से 48 लाख बच्चों ने के इस परिक्षा में शामिल होने के बारे में ज्याद हुआ है और प्रदेश के 67 जनपदों में ये परिक्षा है पाँच दिनों में दो-दो पालियों में संपन्न होगी आज प्रथम पालियों के परिक्षा चल रही है सभी जगह सुच्चतापून तरीके से परिक्षाए प्रारम होके सकुषल तरीके से चली चल रही है सभी जगह हमारे माजिस्ट्रेट हमारे पुलिस के अधिकारी लगातार भ्रहमनशील है यह में पूरी परिक्षा एक लंबी प्रक्रिया के तहत की जा रही है और इसमें बहुत सारे स्टेप्स होते हैं जैसे प्रशन पत्र का भंडारन फिर वहां से सेंटर पर पहुंचाना यहां बच्चों को का अधार प्रमानित करना और उसके बाद से सुचारों रूप से परिच्छा कराना तो इस बार ऐसी विवस्था की गए थी कि किसी को कोई असविधा नहीं होई शाशन अस्तर से और सभी असदुकारियों के अस्तर से बार-बार जीले का अधिकारियों को सभी चीजें बटाई भी गई ट्रेग्ड भी दी गई उस कारण से ही परिच्छाएं बहुत ही शांत तथा विभाग सुचिता पून तरीके से और एक स्वस्त पर्तिस परधा के तहट मेधावी बच्चों को लेने के लिए संकल्प है जिनको आगे आने वाले 30-35 साल तक विभाग को सेवाएं देनी हैं और विभाग के साथ साथ जनता की सेवा करनी हैं ऐसी इस्थिति में जो लोग मेधावी हैं और मेधा का ही सम्मान किया जाएगा और जो लोग स्वस्त कंप्टिशन से इसमें आएंगे वो लोग विभाग में अपनी सेवाई देंगे मेधास गिरबतार हुई है और जहां जहां से भी ऐसी गड़बड़ी की सूचनाइं मिल रही हैं और हम कठोर से कठोर कारवाई जाहे वह विभाग के बाहर का व्यक्ति हो चाहे बिभाग के अंदर का व्यक्ति हो किसी भी संगठन या संस्था से जुड़ा हो हम लोग इस पर कारवाई करने में कोई हिच्पे नहीं यह अभी तक कहीं से भी प्रशनपत लीक होने के कोई सूचना नहीं है जो लोग भी भामक खबरे फैला रहे हैं उनके विरुद कठोर कारवाई की जाएंगे